हेलो फ्रेंड्स, हेलो एवरीवन, आज फिर से नया वीडियो, फिर से नए विषय पे चर्चा और लाइफ की एक बहुत ही अमेजिंग घटना की, रियल घटना की बात करेंगे। कोई कहानी नहीं होगी, कोई स्टोरी नहीं होगी, आज उसकी बात करेंगे और वो एक ज़िंदगी की बहुत बड़ी सीख। देखिए, हर आदमी तो टॉपर नहीं हो सकता, हर आदमी चरम पे नहीं हो सकता है, हर आदमी श्रेष्ठता के चरम पॉइंट को नहीं टच कर सकता है, लेकिन भूख सबके अंदर होती है आगे बढ़ने की। और एक बात कही जाती है कि अगर आपको कुछ ना समझ में आ रहा हो तो जो भी सक्सेसफुल लोग हैं, जो भी टॉपर लोग हैं, उनकी आप सीधे कॉपी पेस्ट कर लीजिए, जो भी उनकी एक्टिविटी है उनकी कॉपी पेस्ट कर लीजिए, अपने आप आपको समझ में आ जाएगा कि एक नॉर्मल इंसान और एक टॉपर में जो सफलता के चरम बिंदु और चरम पॉइंट पे है, क्या फ़र्क है दोनों में। तो आज उसी घटना की बात करेंगे। घटना ये है जो कि 1989 की है। God of cricket Sachin Tendulkar, जब उन्होंने क्रिकेट में पदार्पण किया था, पहली शुरुआत उनकी टेस्ट क्रिकेट से हुई थी और 1989 में वो पाकिस्तान खेलने गए थे। जो लोग जानकारी रखते हैं जानते उस समय जो पाकिस्तान की टीम थी उसमें वसीम अकरम, वकार यूनुस जैसे सुपर फास्ट बॉलर थे। भारत की स्थिति बहुत ही ज़्यादा खराब थी, चार विकेट गिर चुके थे। उसके बाद master blaster Sachin Tendulkar batting के लिए आए। कहते हैं सामने उनके नवजोत सिंह सिद्धू थे। पहली बाउंसर सचिन के कान के बगल से निकली, बिल्कुल सनसनाती हुई हवा को चीरती हुई बाल पहले निकली। सचिन उससे सहमे और उस बाउंसर को डक किया। दूसरी बाल फिर से बाउंसर बॉलर उस समय वकार यूनिस थे, जो दुनिया के श्रेष्ठतम सबसे तेज बॉलर थे। दूसरी बाउंसर फिर से मारा और वो बाउंसर जाकर के सचिन के हेलमेट पे लगी और हेलमेट को पार करते उनके नाक पे जाके लगी और विद इन टाइम सचिन जमीन पे गिर गए, उनके नाक से खून आने लगा। तुरंत इशारा किया गया पवेलियन की तरफ से, वहाँ से जो फिजियोथेरा-, फिजियोथेरेपिस्ट थे वो आए, सारी दवाई लेकर के उनको देखा गया, नाक से कपड़े से पूरा ब्लड से रंग रहे थे, ब्लड निकल रहा था। उन्होंने दवाई किया, जो भी उनको लगाया, स्प्रे टाइप का होता है वो उन्होंने लगाया। दो मिनट बाद सचिन थोड़े से रिलैक्स हुए। सबने कहा अब रहने दीजिए, रिटायर्ड होकर, रिटायर्ड हर्ट होकर के पवेलियन चलिए, मत खेलिए, क्योंकि उस समय वो फास्ट पिच थी और वकार यूनुस, अकरम जैसे जो है बॉलर सामने हैं, कराची की पिच थी। सचिन ने उस समय एक बहुत ही लाजवाब बात कही जो कि आज भी याद की जाती है। उन्होंने कहा नहीं, मैं खेलेगा।
फिर जो कोच भी आए और भी खिलाड़ी आए हुए थे, उन्होंने कहा नहीं मत खेलिए, भारत की स्थिति बहुत ख़राब है, इतने फास्ट बॉलर हैं। और उस समय इनकी एज मात्र 16 साल की थी। फिर भी इन्होंने कहा नहीं मैं खेलेगा। सामने नवजोत सिंह सिद्धू कई बार अपने इंटरव्यू में बोल चुके हैं कि आज तो ये गया, आज sachin का आखिरी दिन है, आज के बाद क्रिकेट क्या sachin ही नहीं रहेगा। जो पोजीशन थी उसने अपने इंटरव्यू में नवजोत सिंह सिद्धू ने बताया हुआ है कि हमारे हाथ पैर कांप रहे थे। और ये उस समय की बात है जिस समय नवजोत सिंह सिद्धू, रवि शास्त्री, संजय मंजरेकर जैसे दिग्गज टीम में थे, वो वापस जा चुके थे, केवल नवजोत सिंह सिद्धू sachin के साथ थे। sachin ने कहा नहीं मैं खेलेगा। वो फिर से पाँच मिनट बाद तैयार हो गए, हेलमेट बांध के तैयार हुए और ये बोला जाता है कि अगली बॉल पे ही उन्होंने चार मारा। और उस समय वकार यूनिस की वो धाक बोली जाती थी जिस समय बैट्समैन उनसे नजरें नहीं मिलाता था, तो चार मारने के बाद वो उन्होंने वकार यूनिस की तरफ उतना ही तेज नज़रों से देखा, एक अपने कॉन्फिडेंस को दिखाया कि एक बाउंसर मारने से, एक दो बाउंसर मारने से मैं तुमसे डरने वाला नहीं हूँ। जो धाक इन लोगों की बोली जाती है, जो धाक थी, वो कहते हैं मीडिया में आया और इंडियन बोर्ड को लोग कहने लगे कि उनको ये नहीं पता है कि इतने फास्ट बॉलर, इतनी फास्ट पिचों में एक 16 साल के बच्चे को भेज दिया, इस पे बैन लगना चाहिए, ऐसा नहीं भेजना चाहिए क्योंकि उनके लाइफ के लिए खतरा हो सकता है, उनकी लाइफ के लिए लाइफ जा सकती है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्पीड होती है। जिन लोगों ने खेला होगा, बॉल जब बगल से निकलती है, क्योंकि हमने खेला है, काफ़ी लेवल का क्रिकेट खेला है, तो अगर वो चेस्ट की हाइट से बॉल निकलती है तो एकदम हवा को चीरती हुई बिल्कुल रूह कांप जाती है अगर तेज बॉल हुई। और वो तो दुनिया के फास्ट बॉलर थे, सबसे तेज बॉलरों में से एक थे। और फिर उसके बाद उन्होंने पूरे दिन संभाला, पूरे दिन 55 पे not out गए। और जो इंडिया टीम बिल्कुल मैच हार रही थी, अंत तक वहाँ पे रुक करके मैच को ड्रा कराया। तो ये घटना आज भी, ये हम कोई कहानी के रूप में नहीं कह रहे हैं, आज भी ये घटना याद की जाती लोगों के बीच में कि एक 16 साल का बच्चा और इतना बड़ा कॉन्फिडेंस, इतने फास्ट बॉलरों के बीच में। एक और यहाँ घटना बताएं, वेस्ट इंडीज में मैच हो रहा था, उस समय जो लोग क्रिकेट के विषय में जानते हों, Courtney Walsh, Curtly Ambrose, Malcolm Marshall जैसे फास्ट बॉलर थे। और सुनील गावस्कर ने उस विषय की चर्चा की थी, क्योंकि ओपनर थे, बहुत ज़्यादा टिक के खेलते थे, 6 विकेट आउट हो चुके थे, जिसमें 4 रिटायर्ड हर्ट होकर के हॉस्पिटल जा चुके थे। उस समय इनका बेटा रोहन गावस्कर होने वाला था।
तो जब उनके साथ आए तो इन्होंने शायद उस समय गुंडप्पा विश्वनाथ आए हुए थे, इन्होंने उनसे कहा कि यार मैं अपने बेटे की शक्ल देखना चाहता हूँ, इसलिए मैं तो चाहता हूँ कि बिना चोट लगे रिटायर्ड आउट होकर जाना चाहता हूँ। लेकिन वो उस समय के पीक के खिलाड़ी थे और sachin के कैरियर की शुरुआत थी। फिर भी उसने अपना एक साहस, दुस्साहस, परम साहस जिसे कह सकते हैं, दिखाया। उसने कहा नहीं मैं खेलेगा। तो यही एक लाइफ का शेड्यूल होता है जो सबसे बड़ी सीख हमें मिलती है कि ऐसा शायद ही कोई होगा जिसके लाइफ में ऐसे बाउंसर नहीं आएंगे, ऐसी समस्याएं नहीं आएंगी। और जो इन बाउंसरों से गिर गया, हट गया, समझिए ज़िंदगी की हार में चला जाएगा, उसकी ज़िंदगी की हार होगी, क्योंकि जीतता वही है जो हार नहीं मानता है। उसके बाद खेले, जैसे sachin ने खेला, उस बाउंसर उन चीज़ों को झेलने के बाद, और वो गॉड ऑफ क्रिकेट, ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं होगा बैटिंग का जो उन्होंने अपने नाम नहीं किया। और यही हाल ज़िंदगी का होता है कि ऐसे एक दो बाउंसर, एक दो समस्याएं ऐसी ज़िंदगी की आएंगी जहां पे लगेगा सारे रास्ते बंद हो चुके हैं, लेकिन उन्हीं से पार पाना, उन्हीं से निकलना, यही है ज़िंदगी की सबसे बड़ी जीत, सबसे बड़ी विजय होती है। और जब आप उससे निकल जाएंगे तो अपने आप चीज़ें आपके अनुकूल होंगी और आप आगे डे टू डे बढ़ते जाएंगे, क्योंकि ये एक तरीके का ज़िंदगी का एग्ज़ाम होता है। देखिए, जैसे किसी भी चीज़ को आप किसी सर्विस में जाते, कहीं पे जाते, आपको कोई टेस्ट बीट करना होता है, वैसे ही हर इंसान की ज़िंदगी का एक टेस्ट होता है। जो इसमें पास हुआ वो आगे चला जाता है, जो फेल हुआ निराश होके बैठ जाता है वो पीछे रह जाता है, वहीं पे उसे एज ए डेड मान लिया जाता है। कहते असफल होके आप मर तो नहीं जाएंगे, लेकिन आप जी भी नहीं पाएंगे। तो वो वाली स्थिति होती है कि अगर जब भी आपकी परिस्थितियां, आपकी सारी कायनात आपके अगेंस्ट होगी, सारे सिचुएशन आपके अगेंस्ट होंगे, तो उसी को पार पाना यही कहलाता है ज़िंदगी की जीत। और जो इस ज़िंदगी की जीत को जीत लिया वही आगे निकल जाता है, वही सिकंदर है और वही विजयी है। Thank you.